जय हिंद दोस्तों, स्वागत है सुरेश ज्ञान में। आप सब लोग कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग ठीक होंगे। अपनी तैयारी बहुत ही मेहनत और लगन के साथ कर रहे होंगे। जो स्टूडेंट मेहनत और लगन के साथ तैयारी कर करेंगे और करते रहते हैं उनका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन होगा, किसी भी वजह से सिलेक्शन नहीं रुकेगा। आज मैं जैसे भी क्वेश्चन लाया हूँ, ये प्रश्न सारे बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। इतने इम्पोर्टेंट एक क्वेश्चन है कि अगर आप ऐसे बना ले जाते हैं क्वेश्चन तो हंड्रेड परसेंट आपका सिलेक्शन हो जाएगा, किसी भी वजह से आपका सिलेक्शन नहीं रुकेगा। मैं उम्मीद करता हूं कि आप इस वीडियो को लास्ट तक देखेंगे और ऐसे प्रश्न बनाने की कोशिश करेंगे। अगर आपसे क्वेश्चन नहीं बनता है तो मैं मेरे साथ आप वीडियो को देखिए और प्रश्न बनाइए, और ये प्रश्न बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो का पहला प्रश्न क्या है। इसमें लिखा है कुकीज जनजाति कहाँ निवास करती है, यानी किस राज्य में रहती है। आपको ये बताना है। चार ऑप्शन है, A Uttar Pradesh, B Madhya Pradesh, C Kerala, D Manipur. जी हाँ दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा आपको बताना है। देखिए, कुकी जनजाति का विवाद सबसे ज़्यादा हुआ था तो अभी हाल ही में चल रहा था चर्चा में, इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा, मणिपुर। यानी प्रश्न का ऑप्शन जो देखा जाए तो डी राइट है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ इसके बाद और भी कुछ जनजातियाँ निवास करती हैं। एक है मैटी जनजाति, ये भी आपको याद रखनी है कि यहाँ मैटी जनजाति कहाँ पाई जाती है, तो आप बताओगे मणिपुर में। या मैटी को कहीं कहीं मैठी भी लिखा होता है तो भी आपको डरना नहीं है, मैठी भी जनजाति यहीं पाई जा निवास करती है। इसके अलावा यहाँ पर एक और जनजाति है जिसका नाम है नागा। नागा जनजाति नागालैंड में भी है और यहाँ पर भी बहुत से हिस्सों में निवास करती है। जी हाँ दोस्तों, आपको याद रखना है कि ये जनजातियाँ कहाँ कहाँ निवास करती हैं। इसके बाद अगर आपसे पूछा जाए केरल में कौन कौन सी जनजातियां निवास करती हैं, तो एक आपको सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है जिसका नाम है कादर। कादर जनजाति केरल में निवास करती है। दूसरी जनजाति यहाँ पर और है एक मोपला। आपको ये भी याद रखना है क्योंकि मोपला जनजाति का संघर्ष अंग्रेजों के साथ बहुत लंबे समय तक चला था। ये आपको याद होगा अगर हिस्ट्री में पढ़ते होंगे क्वेश्चन। ये कादर जनजाति है, ये भी केरल में पाई जाती है, मोपला भी केरल में पाई जाती है। इसके अलावा यहाँ पे इरूला, इरूला जनजाति भी निवास करती है। तो जी हाँ दोस्तों, मैंने जितनी भी जनजातियाँ यहाँ बताई हैं ये सारी इम्पोर्टेंट हैं। इसके बाद अगर आपसे पूछा जाए मध्य प्रदेश में कौन कौन सी जनजाति निवास करती है, तो एक है भील जनजाति, जो सबसे ज़्यादा यहाँ से प्रश्न बनता है भील जनजाति कहाँ निवास करती है, तो आप बताओगे मणिपुर में निवास करती है। फिर आपसे पूछा जाएगा यहाँ पर और जनजाति कौन सी है, तो एक और जनजाति है जिसका नाम है बंजारा। वन आप याद रखोगे कौन सी जनजाति है तो आप बताओगे बंजारा। तो बंजारा जनजाति भी निवास यहाँ करती है। बंजारा के साथ साथ यहाँ गौड़ जनजाति भी निवास करती है। कौन सी? गौड़ जनजाति निवास करती है। जी हाँ दोस्तों, जितनी भी मैंने जनजातियों के बारे में बताया है ये सारे आई हुई जनजातियां हैं। यहाँ से क्वेश्चन सबसे ज़्यादा UP Police में पूछा जाता है। इसके बाद अगर ऑप्शन देखा जाए उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश या उत्तराखंड में कौन कौन सी जनजातियां निवास करती हैं, तो सबसे पहली एक थारू जनजाति है। ये सबसे ज़्यादा पूछा जाता है कि थारू जनजाति उत्तर प्रदेश में कहाँ निवास करती है, तो आप बताओगे तराई क्षेत्र में। कहाँ? तराई क्षेत्र में ये निवास करती है। तराई क्षेत्र में ये जनजाति निवास करती है। उत्तर प्रदेश के बाद अलावा ये जनजाति उत्तराखंड में भी, उत्तराखंड में भी निवास करती है। I hope आप समझ चुके होंगे। इस प्रश्न में जितने भी मैंने क्वेश्चन डिस्कस किए हैं बहुत क्वेश्चन बन गए। एक अगर आपने प्रश्न सोल्व किया अगर रियल्स में, तो रियल में आपको ये सारे क्वेश्चन इन्हीं क्वेश्चनों से इर्द गिर्द ही मिलेगा। अगर जनजाति से संबंधित क्वेश्चन आया तो आपको कभी पूछ लेगा थारू जनजाति कहाँ निवास करती है, तो आप बताओगे उत्तर प्रदेश में। अगर आपसे पूछा जाए उत्तर प्रदेश में किस क्षेत्र में, तो आप बताओगे तराई क्षेत्र में। और उत्तर प्रदेश के अलावा यह जनजाति कहाँ पाई जाती है, निवास करती है, तो आप कहोगे उत्तराखंड में। फिर इसके बाद मध्य प्रदेश में कौन-कौन सी जनजातियां हैं, भील है, बंजारा है, गौड़ है। साथ में अभी हमने ये बताई जनजातियां जितनी भी हैं ये जनजातियां केरल में पाई जाती हैं। केरल में कौन-कौन सी जनजातियां निवास करती हैं, तो आप बताओगे कादर, मोपला, इरूला, ये सर जनजातियां बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। जी हाँ दोस्तों, जो बच्चे इस वीडियो को देखेंगे लास्ट तक तब आपको समझ में आएगा कितने इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं। आज जो मैं इस वीडियो में जितने भी प्रश्न लाया हूँ सारे इम्पोर्टेंट हैं। अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, जिसका नाम है सुरेश ज्ञान 2020। आपको अगर आप टेलीग्राम चैनल पर सर्च करेंगे और इस चैनल पर जाएंगे तो इसका पीडीएफ मैं वहीं सेंड कर देता हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, वह मुगल बादशाह कौन था? आपको बताना है वह मुगल बादशाह कौन था जिसने ब्रिटिश, ब्रिटिश को सूरत में फैक्ट्री खोलने की, खोलने का फरमान जारी किया था, यानी आदेश दिया था। वह कौन था? A Akbar, B Jahangir, C Babur, D Aurangzeb. जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है कि वह कौन सा मुगल बादशाह था जिसने अंग्रेजों को सूरत में पहली फैक्ट्री यानी फैक्ट्री लगाने की अनुमति दी थी, यानी फरमान जारी किया था। तो आपको इस प्रश्न का अगर सही उत्तर दिखा बताना है तो क्या बताओगे?
तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? बी इज़ राइट होगा। यानी कह सकते हैं कि जहांगीर के शासनकाल में सबसे पहले सूरत में फैक्ट्री स्थापित की गई थी अंग्रेजों द्वारा। ये आपको प्रश्न बनता है कभी-कभी कि अंग्रेजों ने सबसे पहले कहाँ फैक्ट्री स्थापित की थी, तो आप बताओगे सूरत में। और जो इस प्रश्न का उत्तर है वो तो आपको पता ही है, जहांगीर है। I hope मैं इसके जितने भी विकल्प बन रहे हैं उनसे क्वेश्चन बनाने की कोशिश करता हूँ। जैसे आपसे पूछा जाएगा अंग्रेजों ने सबसे पहले अपनी फैक्ट्री कहाँ स्थापित की थी, तो आप बताओगे सूरत में। फिर वह किसके समय पे स्थापित की थी, तो आप बताओगे जहांगीर के समय पे। और ये फैक्ट्री की जो परमिशन लेने वाला अंग्रेज था वो कौन था, तो आप याद रखोगे जॉन हॉकिंग। आपको याद रखना है कि क्या नाम था उसका, जॉन हॉकिंग। हॉकिंग आपको ये याद रखना है कि हॉकिंग ने सबसे पहले जहांगीर के दरबार में गए थे और वहां पर जाने के बाद इनका जहांगीर ने बहुत स्वागत किया। स्वागत करने के बाद इन्होंने क्या किया, एक फरमान जारी करवा लिया अपने सूरत लगवाने के लिए, सूरत में एक फैक्ट्री जारी लगवाने के लिए। I hope आप समझ चुके होंगे किसने ये, किसकी परमिशन से, तो आप बताओगे कि जहांगीर से, और किसने इसको पास करवाया था, तो आप बताओगे हॉकिंग ने। फिर इसके अलावा और भी बहुत से प्रश्न बनते हैं। आपसे पूछा जाएगा मुगल वंश का संस्थापक कौन था, आपसे पूछा जाएगा। पहला क्वेश्चन बनता है मुगल वंश का संस्थापक। आपको पहला प्रश्न बन जाएगा कि मुगल वंश का संस्थापक कौन था, तो आप बताओगे कि बाबर था। कौन था? बाबर था। बाबर ने किसको हराकर मुगल वंश की स्थापना की थी, तो आपको बताना है कि 1526 में, 1526 में एक युद्ध लड़ा गया था जिसका नाम था पानीपत का युद्ध। पानीपत का प्रथम युद्ध था, पानीपत का युद्ध था, जिसमें प्रथम युद्ध में क्या हुआ था और ये किसके किसके बीच हुआ था, तो आपको याद रखना है कि बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुआ था। इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था। इसमें विजय किसको मिली थी, तो आप बताओगे कि बाबर को मिली थी। I hope आप समझ चुके होंगे मुगल वंश की स्थापना किसने की थी, तो आप बताओगे बाबर ने। कब की थी? 1526 ईस्वी में की थी। 1526 ईस्वी में पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था और किसके किसके बीच हुआ था, आप बताओगे इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच। और इसमें विजय किसे मिली थी, तो आप बताओगे बाबर को मिली थी।
इसके अलावा यहाँ पर और भी विकल्प हैं, उसमें एक विकल्प ये है कि इसके बाद बाबर के बाद यहाँ का संस्था किसने शासन किया था, तो बाबर के बाद कितने भी शासक मुगल वंश के रहे हैं उनके हम एक नज़र में देख लेते हैं। पहला मुगल वंश का शासक कौन था, तो आप बताओगे कि बाबर। बाबर के बाद इसका पुत्र था जिसका नाम था हुमायूं। हुमायूं के बाद वहां उसका मुगल वंश का शासक बना, आप बताओगे कि अकबर। कौन बना? अकबर। फिर अकबर के बाद जहांगीर बना, जहांगीर। जहांगीर के बाद शाहजहां, शाहजहां के बाद औरंगजेब। औरंगजेब, औरंगजेब। आपको याद रखना है कि मुगल वंश का संस्थापक कौन था, तो आप बताओगे कि बाबर। बाबर का पुत्र हुमायूं, जिसके बाबर के बाद ऐसा सारा क्रम चलता चला गया। इसका शासनकाल कब था, तो आप बताओगे 1526 से लेकर 1530 तक। फिर इसका शासनकाल कब था, 1530 से लेकर 1556 तक। फिर इसका अगर आपसे पूछा है अकबर का शासनकाल कब था, तो आप बताओगे 1556 से लेकर पंद्रह सौ, पंद्रह सौ छप्पन से लेकर सोलह सौ साठ, सोलह सौ पाँच तक। 1605 से लेकर 1627 तक किसका शासन रहा, तो आप बताओगे जहांगीर का। फिर उसके बाद शाहजहां का शासनकाल किसके रहा, तो आप बताओगे 1627 से लेकर सोलह सौ सत्तावन, सत्तावन तक रहा। फिर इसके बाद 1657 से लेकर 1707 तक औरंगजेब का शासनकाल रहा। I hope आप समझ चुके होंगे कि अंग्रेजों के मुगलों ने कब से कब तक लेकर शासन किया है। तो सबसे पहले आपको ये प्रश्न बनता है कि मुगल वंश का संस्थापक कौन था, तो आप बताओगे कि बाबर। बाबर ने किसको हराकर मुगल वंश की स्थापना की, तो आप बताओगे इब्राहिम लोदी। इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच कब युद्ध हुआ था, तो आप बताओगे 1526 ईस्वी में। और वह कौन सा युद्ध हुआ था, तो आप बताओगे पानीपत का युद्ध हुआ था। फिर आपको यहाँ से कभी-कभी इनके क्रम भी पूछ लेता है, बढ़ते क्रम में लिखिए, या इनकी सने पूछ लेगा कौन से किसके शासनकाल में पीरियड रहा है, कितना लंबा किसका रहा, किसका सबसे छोटा था। और ये देखिए पंद्रह सौ, सोलह सौ जो पाँच था और 1627 इस पीरियड में सबसे पहले अंग्रेजों ने क्या की, सूरत फैक्-, सूरत पर पहली अपनी फैक्ट्री स्थापित की थी।
तो आपको जी हाँ दोस्तों, सारे प्रश्न समझ में आ गए होंगे, किसी भी प्रकार से डाउट नहीं रहा होगा। अगर आपको ऐसे प्रश्न अच्छे लग रहे हैं और वीडियो आपको बहुत अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार जुड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, साथ में बेल आइकन प्रेस कीजिए जिससे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको देखने को मिले। और अधिक से अधिक दोस्तों के पास शेयर कीजिए वीडियो, जिससे उनको भी इस चीज़ का बेनिफिट मिले। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस जल का उपयोग परमाणु संयंत्र में होता है? चार ऑप्शन है, ए मृदु जल, बी कठोर जल, सी भारी जल, डी इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है कि किस जल का उपयोग परमाणु संयंत्र में किया जाता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? सी इज राइट, यानी भारी जल का प्रयोग परमाणु संयंत्र में किया जाता है। परमाणु संयंत्र क्या होते हैं? जिसके द्वारा हम विद्युत परमाणु विद्युत तैयार करते हैं। परमाणु भट्टियों में इन चीज़ों का उपयोग कर दिया जाता है शीतलन के रूप में। I hope आप समझ चुके होंगे। इस प्रश्न पर ज़्यादा डिस्कस नहीं करना है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं जिसमें लिखा है, दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी निम्नलिखित में से कौन सी है? तो आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, A Ganga, B Kaveri, C Yamuna, D Godavari. तो इनमें से कोई एक राइट है, सही विकल्प आपको चुनना है। तो आपको सही विकल्प बताना है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर अगर देखा जाए तो क्या होगा? गोदावरी होगा। तो दक्षिण भारत की सबसे लंबी जो नदी है गोदावरी है। तो इसकी लंबाई आपसे कभी-कभी पूछ ले तो आप बताओगे चौदह सौ सत्तावन किलोमीटर इसकी लंबाई है। आपसे पूछा है चौदह सौ सत्तावन भी लिखा होता है, कहीं कहीं पे चौदह सौ पैंसठ भी लिखा होता है। तो आप चौदह सौ पैंसठ लिख दीजिए, जिससे कि कभी भी एनसीईआरटी में चौदह सौ पैंसठ लिखा है आप चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर मानोगे। जी हाँ दोस्तों, गोदावरी दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है। अगर आपसे पूछा जाए एक कहाँ से निकलती है तो नासिक, नासिक जो महाराष्ट्र में पड़ता है, नासिक जिला है, जिले जिसमें जो महाराष्ट्र में पड़ता है, आपको याद रखना है महाराष्ट्र में पड़ता है। और महाराष्ट्र नासिक जिले के पास में एक है जिसका नाम है त्रियावंत्र।
गांव है, वहां से ये निकलती है। ये बात आपको याद रखनी है। त्रियावक गांव है जहां से ये निकलती है। एक पहाड़ी है इसके पास में जिसका नाम है त्रियावक, त्रेवक, त्रेवक के पास एक पहाड़ी है, वहां से इसका उद्गम हुआ था। जी हाँ दोस्तों, आपको ये याद रखना है कि गोदावरी की लंबाई कितनी है, तो आप बताओगे चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है। ये कहाँ से निकली है? नासिक ज़िले से निकली है। नासिक ज़िले कहाँ पर है, तो बताओगे महाराष्ट्र में है। और वह स्थान कौन सा है? त्रेवक है की पहाड़ी है। आपको ये भी याद रखना है। अगर आपसे कभी-कभी पूछ लेता है ये किस कहाँ पर जाकर मिलती है या कहाँ गिरती है, तो आप बताओगे ये बंगाल की खाड़ी में गिरती है। कहाँ गिरती है? बंगाल की खाड़ी में। आपको ये भी याद रखना है कि ये कहाँ गिरती है, तो आप बताओगे बंगाल की खाड़ी में ये गिरती है। जी हाँ दोस्तों, अगर यहाँ से तीन क्वेश्चन बन सकते हैं। एक, गोदावरी की लंबाई कितनी है, तो आप बताओगे चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है। यहाँ आपसे पूछा जाएगा किस ज़िले से निकली है, तो आप बताओगे नासिक से। नासिक कहाँ पड़ता है, तो बताओगे महाराष्ट्र में। यह किस स्थान से निकली है, तो यत्रवक स्थान के पास एक पहाड़ी है, वहाँ से उद्गम हुआ है इसका। फिर ये कहाँ पर जाकर मिलती है, तो आपको बताना है बंगाल की खाड़ी में ये जाकर गिर जाती है। फिर इसके बाद अगर आपसे पूछा है यमुना नदी ये कहाँ से निकलती है, तो आप बताओगे बंदरपूंछ, बंदरपूंछ नामक एक स्थान है, बंदरपूंछ के पास। आपको ऐसे लिख लेना है कि बंदरपूंछ के पास, बंदरपूंछ के पास एक ग्लेशियर है जिसका नाम है यमुनोत्री, यमुनोत्री। तो आपको याद रखना है यमुनोत्री ग्लेशियर से निकलती है, ग्लेशियर से निकलती है। और ये कहाँ जाकर मिल जाती है, तो आपको ये बताना है कि यमुना नदी कहाँ जाकर मिलती है, तो आप बताओगे प्रयागराज के पास, क्या बताओगे? प्रयागराज के पास, प्रयागराज के पास जाकर गंगा में मिल जाती है। कहाँ मिल जाती है? गंगा में मिल जाती है। यानी गंगा की ये सहायक नदी है, आपको ये भी याद रखना है। तो इसके बाद आपसे कभी-कभी पूछ लेता है कावेरी नदी कहाँ से निकलती है, तो ये बताओगे कि ये कहाँ निकलती है, तो आप बताओगे ब्रह्मगि-, ब्रह्मगिरी से निकलती है। कहाँ से निकलती है? ब्रह्मगिरी की पहाड़ी से निकलती है, पहाड़ी से निकलती है। और इस नदी की लंबाई कितनी है, तो आप बताओगे 800 किलोमीटर है। कितनी है? 800 किलोमीटर है। ये नदी कहाँ जाकर गिर जा-, गिर जाती है, तो आप बताओगे बंगाल की खाड़ी में, बंगाल की खाड़ी में जाकर गिरती है। आपको ये सारे प्रश्न समझ में आ रहे होंगे। जी हाँ दोस्तों, मैंने एक एक प्रश्न पर डिस्कस किया है। ऐसे अगर आप तैयारी करोगे तो आपका विकल्प कभी भी गलत नहीं होगा, क्योंकि आपको उतनी बातें लगभग याद हो जाएंगी। और अगर आपको ऐसे ही पढ़ाई करेंगे करनी है तो आपको हमारे साथ जुड़ना पड़ेगा। अगर आप हमारे साथ जुड़ेंगे तो आपको बेनिफिट 100% होगा। इसीलिए दोस्तों इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर जरूर कीजिए, जिससे अधिक से अधिक दोस्तों को भी बेनिफिट मिले। इसके बाद और भी विकल्प हैं। एक विकल्प है जो है गंगा। आपसे पूछा है गंगा नदी कहाँ से निकलती है, तो आप बताओगे गंगोत्री, गंगोत्री हिमनद से निकलती है। कहाँ से? गंगोत्री हिमनद से निकलती है, यानी गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती है। और निकलने के बाद यही ये नदी है, इसकी लंबाई कितनी है, तो आप बताओगे इसकी लंबाई 2525 किलोमीटर है। यानी ये भारत की सबसे लंबी नदी है, आपको ये भी याद रखना है। दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है तो गोदावरी, और भारत की अगर पूछी जाए सबसे लंबी नदी कौन सी है, गंगा है। और ये जाकर कहाँ मिलती है, तो ये आपको बता दी है बंगाल की खाड़ी में जाकर गिर जाती है, बंगाल की खाड़ी। जी हाँ दोस्तों, आपको उद्गम याद रखना है, उसकी लंबाई कितनी है और जाकर कहाँ गिरती है और किसकी सहायक नदी है, ये भी आपको याद रखना है। तो इस प्रश्न में जितने भी प्रश्न बन सकते थे, प्रश्न के अंदर जितने भी प्रश्न बन सकते थे सारे मैंने डिस्कस किए हैं। एक एक टॉपिक पर पूरी विस्तार पूर्वक चर्चा की जितना हो सकता था। और भी इस पर बहुत से पॉइंट बन सकते हैं, लेकिन आपको यहाँ से अलग प्रश्न नहीं जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आप यहाँ तक क्वेश्चन बनाएंगे तो आपका 100% सिलेक्शन हो जाएगा, कोई भी वजह से रुकेगा नहीं, किसी भी वजह से रुक नहीं सकता है।
अगला प्रश्न है, किस नीति का उपयोग करके, कोई एक नीति है जिसका उपयोग करके झांसी, सतारा, मैसूर को ब्रिटिश भारत में विलय किया था। यानी ये तीन स्थान, तीन राज्य हैं या तीन क्षेत्र हैं जिसमें झांसी, मैसूर और सतारा को अंग्रेजों ने अपने ब्रिटिश भारत में मिला लिया था। वो कौन सा संधि थी? तो ए सहायक संधि के तहत, बी विलय विलय नीति के तहत, सी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है कि किस संधि के तहत ये सारा काम हुआ था। बहुत जल्दी ऑप्शन इसके देने हैं। तो आपको बताना है, सबसे पहले आपको याद रखना है झांसी, आपको याद रखना है झांसी और एक सतारा, सतारा को और झांसी कब ब्रिटिश भारत में मिला था, ये डेट आपको याद रखनी है। तो आपको याद रखना है अठारह सौ तिरपन में झांसी को ब्रिटिश भारत में मिला लिया गया था और 1848 में किसको, सतारा को ब्रिटिश भारत में मिला लिया था अंग्रेजों द्वारा। और ये किस नीति के तहत मिलाया गया था, तो आप याद रखोगे तो विलय नीति के तहत। किस नीति के तहत या मिलाया गया था, तो आपको याद रखना है कि विलय नीति के तहत मिलाया गया था। किस नीति के तहत ये दोनों क्षेत्र मिला दिए गए थे, तो आप बताओगे विलय नीति के तहत। विलय नीति के तहत इनको ब्रिटिश भारत में मिला लिया गया था। ब्रिटिश भारत का मतलब वे होता है कि जो अंग्रेजी क्षेत्र थे, अंग्रेजों के अधीन क्षेत्र आ गए थे, और जो राजा महाराजा अंग्रेजों के अधीनता स्वीकार कर ली थी वो ब्रिटिश भारत क्षेत्र बोले जाते हैं। तो इसमें विलय नीति के तहत इसको मिला लिया गया था, आपको याद रखना है। विलय नीति का प्रयोग किया था और इसका प्रयोग किसने किया था, तो आपको याद रखना है डलहौजी ने। किसने? डलहौजी ने। ये भी बात आपको याद रखनी है, ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि डलहौजी ने कब किया था ये नियम अप्लाई किया था 1848 से लेकर 1800 इसने छप्पन तक भारत का गवर्नर जनरल रहा था। इसके कार्यकाल में इसने राज्य हड़प नीति अपनाई थी, बहुत सारे ऐसे नियम बना दिए जिसके अधीनता स्वीकार करना भारतीयों के लिए मजबूर करना आदि सारी नीतियां ऐसी बनाई जिससे कि अधिक से अधिक ब्रिटिश भारत का निर्माण हो सके। उनमें से एक ऐसी नीति थी जिसका नाम था विलय नीति। विलय नीति के तहत झांसी और सतारा को डलहौजी ने अपने ब्रिटिश भारत में मिला लिया था। इसके बाद यहीं पर एक प्रश्न और है जो है मैसूर। तो आपको याद रखना है कि मैसूर क्षेत्र था, इसको ब्रिटिश भारत ने कब मिलाया था? तो आप बताओगे 1799 ईस्वी में मिलाया था। जी हाँ दोस्तों, याद रखना है। और ये किस नीति के तहत? तो ये सहायक संधि के सहायक संधि के तहत मिलाया गया था। और सहायक संधि भारत में लाने वाला कौन ब्रिटिश गवर्नर जनरल था? तो आप बताओगे लॉर्ड वेलेजली। लॉर्ड वेलेजली। जी हाँ दोस्तों, आपको ऐसे प्रश्न बहुत ज़्यादा आते हैं कि बताना है सहायक संधि भारत में सबसे पहले किसने लागू की, तो आप बताओगे लॉर्ड वेलेजली ने। सहायक संधि शिकार कौन हुए थे? सबसे पहले मैसूर हुए थे। मैसूर के शासक हुए थे जिसका नाम था क्या था? टीपू सुल्तान। आपको ये भी याद रखना है। अब बात होती है झांसी और सतारा को किस नीति के तहत मिलाया गया था, तो विलय नीति। और मैसूर को किस नीति के तहत? सहायक संधि के तहत। तो ये दोनों सहायक संधि के तहत और विलय नीति दोनों का प्रयोग किया गया था इन राज्यों को मिलाने के लिए, इसलिए इसका प्रश्न क्या सही उत्तर किया जाता है, तो आप बताओगे सी, यानी दोनों नीतियों का प्रयोग ब्रिटिश भारत में इन क्षेत्रों को मिलाने के लिए किया गया था। जी हाँ दोस्तों, किसी भी प्रकार से आपका डाउट नहीं होगा। अगर डाउट हो रहा है तो आप बता दीजिए। आपको ऐसे प्रश्न अगर अच्छे लग रहे हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए, थोड़ा सा अधिक दोस्तों के पास शेयर कीजिए जिससे भी कि उन्हें भी बेनिफिट हो। अगला प्रश्न आता है कि दबाव का निम्नलिखित में से कौन सा मात्रक है? चार ऑप्शन है, A pascal, B newton, C joule, D coulomb. तो दबाव का यानी दाब का या प्रेशर का कह सकते हैं कि क्या मात्रक है। दाब क्या होता है, प्रेशर क्या होता है, तो आपको ये बताना है इसका मात्रक क्या है। चार ऑप्शन है, A pascal, B newton, C joule, D coulomb. तो इस प्रश्न का सही उत्तर आपको बता दूं थोड़ा जल्दी में, क्योंकि ज़्यादा टाइम ना लेकर, इस प्रश्न का सही उत्तर है पास्कल, यानी दाब का मात्रक क्या है? पास्कल। बल का न्यूटन का मात्रक, बल का मात्रक न्यूटन होता है, आपको ये भी याद रखना है। बल का मात्रक क्या होता है, तो आप बताओगे कि न्यूटन।
बल का मात्रक क्या होता है? तो आप बताओगे न्यूटन। और जूल किसका मात्रक होता है? तो आप बताओगे कार्य का। आपसे पूछा है कूलाम किसका मात्रक है? तो आप बताओगे आवेश का। जी हाँ दोस्तों, ये सारे मात्रक आपको याद रखने हैं कि पास्कल किसका मात्रक है, तो आप बताओगे दाब का यानी प्रेशर का। फोर्स का मात्रक क्या है? तो न्यूटन है। वर्क का मात्रक क्या है? जूल है। और आवेश जिसे कहते हैं चार्ज, चार्ज का मात्रक क्या है? कूलाम है। जी हाँ दोस्तों, आपको इस प्रश्न का सही उत्तर लगाना है तो क्या लगाओगे? पास्कल, यानी दाब का मात्रक क्या है? पास्कल है। ए क्वेश्चन, इस प्रश्न का सही आंसर क्या है? ए इज़ राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं, जिसमें लिखा है संविधान में पहली बार संशोधन कब हुआ था? पहली बार संशोधन कब हुआ था ये बताना है। ए उन्नीस सौ इक्यानवे, बी उन्नीस सौ बावन, सी उन्नीस सौ बहत्तर, डी उन्नीस सौ पचास। तो पहली बार संशोधन कब हुआ था? तो आपको बताना है उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था, ये बात सही है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? ए होगा। आज जी हाँ दोस्तों 26 जनवरी है। आपको याद रखना है कि 26 जनवरी 26 जनवरी 1950 को हमारा, हमारे देश का संविधान बनकर तैयार हो गया और लागू किया गया था। क्या किया गया था? संविधान लागू किया गया था। इसीलिए क्या लागू किया गया था आपको बताना है। संविधान लागू किया गया था, संविधान लागू किया गया था, संविधान लागू किया गया था कब? 26 जनवरी को। आपसे पूछा है संविधान दिवस कब मनाया जाता है, यानी संविधान दिवस की बात की जाए तो आप बताओगे कि 26 नवंबर को संविधान दिवस मनाया जाता है। जी हाँ दोस्तों, याद रखना है कि 26 जन नवंबर को क्या मनाया जाता है? संविधान दिवस मनाया जाता है। आज 26 जनवरी है। 26 जनवरी पर हमारा देश क्या हुआ था? गणतंत्र हुआ था। इसलिए इस दिवस को, इस दिन गणतंत्र दिवस भी मनाते हैं। क्या मनाते हैं? गणतंत्र दिवस मनाते हैं। गणतंत्र दिवस।
गणतंत्र दिवस की आप लोगों को हार्दिक शुभकामनाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। लिखा है सवाना घास मैदान निम्नलिखित में से कहाँ पाए जाते हैं? A America, B Africa, C Bharat, D Australia. इस प्रश्न का सही उत्तर देना है कि कहाँ पर सवाना घास के मैदान पाए जाते हैं। तो सवाना घास की बात की गई है, ये कहाँ पाए जाते हैं? चार ऑप्शन में से एक राइट है, सही बताइए। तो सवाना घास के मैदान जो हैं अफ्रीका में पाए जाते हैं, इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? अफ्रीका होगा। तो आपको ये याद रखना है, कभी-कभी पूछा जाता है कि उष्ण कटिबंधीय, उष्ण कटिबंधीय घास भूमि, घास भूमियां आपको बतानी होंगी तो आप बताओगे उनमें से एक है सवाना, दूसरी क्या है कंपोज, तीसरी का क्या है लानोज, लानोस है। ये आपको याद रखनी है। उष्णकटिबंधीय घास के भूमियां हैं, घास की भूमियां हैं, इनमें से आपको कभी भी ऑप्शन आ जाए कि उष्णकटिबंधीय घास की भूमियां निम्नलिखित में से नहीं है, तो ये सभी जो जितनी तीनों हैं ये उष्णकटिबंधीय घास की भूमियां हैं, आपको याद रखना है। एक घास की भूमियां हैं, एक कहाँ कहाँ पाई जाती हैं? सब सवाना की बात की जाए तो अफ्रीका में पाई जाती है। कंपोज की बात की जाए तो ये ब्राज़ील में। अगर आपसे पूछा है लानोस की बात की जाए तो आप वेनेजुएला बताओगे, वेनेजुएला। वेनेजुएला के साथ साथ कंबोडिया में भी पाई जाती हैं, कंबोडिया। जी हाँ दोस्तों, एक एक प्रश्न बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आपको ये जितना भी मैं पढ़ा रहा हूँ ये इतना इम्पोर्टेंट है कि आपको यकीन नहीं आएगा कि ये हमारे लिए कितना इम्पोर्टेंट है। अगर आपको ऐसी जानकारी मिल रही है, आपको ऐसी वीडियो कोई भी दे रहा है, तो समझ लीजिए कि वो आपका भला ही है।
आपको ऐसी वीडियो देखनी चाहिए। अगर आप ऐसी वीडियो देखेंगे तो आपको 100% बेनिफिट मिलेगा। आप हमारी वीडियो देखिए, हमारी वीडियो के माध्यम से आपको ये मैं बता दावे के साथ कह सकता हूँ कि एक भी प्रश्न मिस नहीं जाएगा। बस लगे रहना है, दो चार बार इनको नोट करना है और रिवाइज करना है। जितना ज़्यादा रिवाइज करोगे उतना ही आपको बेनिफिट मिलेगा। इसके बाद आपसे पूछा जाता है कभी कभी ये थी उष्ण कटिबंधीय घास भूमियाँ, आपसे पूछ लेगा शी शीतोष्ण कटिबंधीय कटिबंधीय घास भूमियाँ। आपको ये याद रखना है कि उष्ण कटिबंधीय घास भूमियाँ कौन कौन सी हैं। सवाना है जो अफ्रीका में, कंपोज है, लानोस है, ये सारी आपको याद रखनी है। इसी के बाद अगर आपसे पूछा जाता है ये कहाँ कहाँ पाई जाती हैं, तो पहली एक है जिसका नाम है प्रेरी, फिर आपको दूसरी याद रखना है जिसका नाम है पंपास, फिर आपको याद रखना है वेल्ड, फिर याद रखना है डाउन, फिर आपको डाउन याद रखने के बाद याद रखना है कि स्टेपी, ये आपको याद रखना है कि स्टेपी ये घास भूमियाँ कैसी हैं, शीतोष्ण घास भूमियाँ हैं, शीतोष्ण कटिबंध क्षेत्रों में पाई जाती हैं। तो प्रेरी की बात की जाए तो ये यूएसए व कनाडा में इनका सबसे ज़्यादा विस्तार मिलता है। <coughs> इसके बाद पंपास की बात की जाए तो ये घास भूमियाँ कहाँ मिलती हैं, तो आप बताओगे अर्जेंटीना। अर्जेंटीना आपको याद रखना है अर्जेंटीना। फिर वेल्ड होती है, डाउन है, डाउन ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया। फिर आपको याद रखना है कि डाउन होती है दक्षिणी अफ्रीका में, ये भी आपको याद रखना है। स्टेपी है ये एशिया में, साथ साथ यूक्रेन में, रूस में, चीन में इस प्रकार के घास की भूमियां पाई जाती हैं। ये बात आपको याद रखना है। जी हाँ दोस्तों, मैंने ये जितने भी यहाँ से संबंधित क्वेश्चन बनने थे मैंने एक ही जगह पर बता दिए हैं और एक ही जगह पर मैंने लाकर खड़े कर दिए हैं ऐसे प्रश्न। और ऐसे प्रश्न अगर आप मेरी वीडियो के माध्यम से देख रहे हैं तो हंड्रेड परसेंट मैं कह सकता हूं कि यहाँ से प्रश्न अगर कोई भी आया तो मिस नहीं होगा। मैं दावे के साथ कर सकता हूं कि अगर उष्णकटिबंधीय घास भूमियां पूछी तो इन तीनों में से कोई एक पूछ लेगा। अगर आपसे शीतोष्ण कटिबंधीय घास भूमियां पूछी तो इन पांच में से कोई एक पूछेगा। यानी पांच प्रश्नों को कैसे भी घुमाकर पूछ लेगा। या तो कभी-कभी इन क्षेत्रों को इनसे मिलाना पड़ जाएगा या मिलान के अलावा और भी दो तीन तरीके से प्रश्न पूछ सकते हैं। आपको प्रश्न कैसे भी आ जाए आपको छोड़ना नहीं है, बस तैयार रखना है। अगर आप इतना सब कुछ तैयार कर लेते हैं तो आपको उतना ही ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। अगर आप ऐसा करते हैं तो दोस्तों आपके लिए अति उत्तम होगा। अगला प्रश्न है, पानी में हवा का बुलबुला किस लेंस की भांति कार्य करता है? एक लेंस है उसकी भांति कार्य करता है, ये बताना है किस लेंस की भांति कार्य करता है। ए उत्तल लेंस, बी अवतल लेंस, सी दोनों की तरह, डी इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है किस लेंस की भांति कार्य करता है। जी हाँ दोस्तों बताइए। तो देखिए पानी में हवा का बुलबुला है वो अवतल लेंस की भांति कार्य करता है, इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? बी is right होगा। देखिए अगर आपसे कभी-कभी पूछ लेगा उत्तल लेंस, उत्तल लेंस की आकृति कैसी होती है, तो आपको ऐसी बतानी है कि उठा हुआ सिरा बीच में होता है और इधर उधर जो कोने होते हैं वो अंदर की ओर झुके होते हैं। और अवतल लेंस की आकृति कैसी होती है तो आपको ये भी याद रखना है। अवतल लेंस कैसा होता है तो ये भी याद रखना है। एक ऐसा होता है कि इस तरीके की आकृति होगी, यहाँ पर ये अवतल लेंस की तरह है। आपसे पूछा जाएगा, कभी-कभी प्रश्न आ जाता है कि लेंस की क्षमता का मात्रक बताइए। आपसे पूछा है लेंस की क्षमता का मात्रक, लेंस की क्षमता क्या है। आपसे पहले ऐसे पूछन कहेगा कि लेंस की क्षमता का सूत्र बताइए, तो आप बताओगे लेंस की क्षमता बराबर एक बटा फोकस दूरी।
फोकस दूरी यानी या कह सकते हैं वन अपॉन एफ, यानी पी बराबर one upon F, one upon F. ये भी होता है लेंस की क्षमता का मात्रक सूत्र। अगर इसकी मात्रक पूछा है, इसका मात्रक क्या होता है लेंस की क्षमता का मात्रक, तो आप बताओगे डायोप्टर। क्या बताओगे? डायोप्टर, डायोप्टर। जी हाँ दोस्तों, आपको यहाँ से प्रश्न आते बहुत हैं, इसीलिए आपको इस प्रश्न को सॉल्व कर लेना है। मैंने जितना भी सारा बताया है आपको नोट भी कर लेना है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अधिक से अधिक दोस्तों के पास शेयर कीजिए। आज इतने ही प्रश्न रखते हैं, अगली वीडियो में ये सारे प्रश्न सोल्व करेंगे और ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर आप नेक्स्ट दिन यानी कल इस वीडियो को देखेंगे तो ये सारे क्वेश्चन मैं सोल्व कराऊंगा एक एक, इन पर पूरी बारीकी से अध्ययन करेंगे और वीडियो को आपको अधिक से अधिक दोस्तों के पास शेयर करना है। और कल यानी ये सारे क्वेश्चन हम सोल्व कराएंगे। ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। जो स्टूडेंट पहली बार है हमारे चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए, सुरेश ज्ञान को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में सुरेश ज्ञान 2020 एक टेलीग्राम चैनल है, उस पर जाकर आप सर्च कीजिए और सब्सक्राइब भी कर लीजिए, जिससे कि इस वीडियो का पीडीएफ आपको सबसे पहले मिले। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, नमस्कार।